नमस्कार साथियों, रीट लेवल प्रथम और लेवल द्वितीय के अंदर कितने अंक बढ़ने वाली है फाइनल कट ऑफ, एक गुणा कट ऑफ कितने अंक बढ़ेगी लेवल प्रथम और लेवल द्वितीय के अंदर। पहला तो इसके बारे में जानकारी देंगे हम सबसे पहले। उसके बाद जो महत्वपूर्ण जानकारी है वो है आपकी न्यू REET भर्ती को लेकर। नई REET भर्ती मेंस की आप सभी साथी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, वो कब आने वाली है। देखिए एक एक थोड़ा आज ऐसा वीडियो है क्योंकि हम सात से आठ मिनट में जानकारी आपको दे देते हैं, लेकिन आज थोड़ा सा लंबा वीडियो बनेगा, एनालिसिस हमने कंप्लीट किया है तो इसलिए आप थोड़ा ध्यान से अंत तक इसको जरूर देखिए दोस्तों। एक बार जो साथी हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनसे यही कहना चाहते हैं कि वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए दोस्तों। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और पहले हम देख लेते हैं फाइनल कट ऑफ। देखिए जानकारी दूंगा क्योंकि देखिए आपको मैं सबसे पहले जानकारी दे दूं कि जो एक एक चाहे कैटेगरी हो चाहे विषय हो, ऑल विषय की ऑल कैटेगरी की जो मेरिट है कितने अंक बढ़ने वाली है उसके मैंने वीडियोज बना दिए हैं। पहले पहले वीडियोज बना दिए हैं, एक एक के बारे में हमने विस्तृत जानकारी पहले ले ली है दोस्तों। आज जो हम जानकारी ले रहे हैं ना वो मैं ये दे रहा हूं क्योंकि बार बार फिर मैसेज आ रहे थे कि सर एक हमें पूरा टोटली बता दीजिए कि सी टू के अकॉर्डिंग मैक्सिमम कितने अंक है जो मेरिट बढ़ सकती है, उस पर आज हम यहां पर बात करने वाले हैं दोस्तों। तो देखिए मैं सबसे पहले आपको लेवल प्रथम वाले बता देता हूं, थोड़ी स्पीड के साथ देखते हैं क्योंकि लंबा वीडियो अच्छा हमको भी नहीं लगता है। लेवल प्रथम के अंदर अगर हम सी टू की बात करते हैं मित्रों तो सी टू की कुल संख्या है इक्कीस हजार। इनमें से नॉन टीएसपी की है वो है उन्नीस हजार एक सौ बानवे और टीएसपी की है अठारह सौ आठ दोस्तों, समझ गए। अब देखिए उन्नीस हजार एक सौ बानवे यानी कि यह मान के चलिए कि यहां पर स्टूडेंट बहुत अधिक मात्रा में निकलने वाले हैं दोस्तों, बहुत अधिक मात्रा में स्टूडेंट यहां से निकलेंगे दोस्तों, समझे। अड़तीस, ये क्या एवरेज लें कि अड़तीस हजार स्टूडेंट नॉन टीएसपी में पास किए जाएंगे। अड़तीस हजार में से उन्नीस हजार तो क्या हो जाएंगे, कट ऑफ वन में आ जाएंगे। उन्नीस हजार में से तीन हजार स्टूडेंट है जो अपनी कैटेगरी में चले जाएंगे। बाकी जो सोलह हजार स्टूडेंट है वो कहां चले जाएंगे, वापस तैयारी में, अगली रेट की तैयारी में लग जाएंगे। ये स्टूडेंट कहां चले जाएंगे, तीन जो है जैसे ओबीसी, एससी, एसटी, एमबीसी, ईडब्ल्यूएस है वहां पर चले जाएंगे। अब देखिए यहां पर क्या है, 16,000 स्टूडेंट निकल रहे हैं, कुल तो 19,000 है, लेकिन ये तो तीन जब कहां पर अपनी कैटेगरी में जाएंगे तो वहां पर चले जाएंगे, लेकिन 16,000 स्टूडेंट। तो यहां पर देखिए मैं अगर लेवल प्रथम की बात करता हूं, थोड़ा स्पीड से बता देता हूं आपको। जैसे कि हम जनरल की बात करते हैं, यहां पर एक सौ छियासी मेरिट गई है, एक सौ छियासी दशमलव नौ एक है, क्योंकि एक सौ सत्तासी इसको हम मान सकते हैं, तो ये मेरिट आपकी 5 से 6 अंक बढ़ेगी, समझ गए। अब अदर कैटेगरी के अंदर मैं जैसे ओबीसी ले लेता हूं आपकी, ओबीसी की अगर मैं बात करता हूं तो एक सौ पचहत्तर दशमलव आठ आठ है शायद, आठ आठ है ना, ये मेरिट आपकी। अगर देखिए मैं स्टूडेंटों के आधार पर, बाकी मैंने वहां पर रिसर्च करके जानकारी दे दी है, एक स्टूडेंटों की संख्या के आधार पर, पदों की संख्या के आधार पर यह जानकारी दे रहा हूं, तो यह आपकी 6 से 7 अंक तक बढ़ेगी, समझ गए। अब देखिए एससी एसटी दोनों की मैं अगर बात करता हूं, एससी एसटी या आप अदर कैटेगरी जैसे ईडब्ल्यूएस एमबीसी है, उन सभी की मैं बात करता हूं तो 5 से 7 अंक के मध्य बढ़ेगी, इससे ऊपर कभी भी आपको मेरिट देखने को नहीं मिलने वाली है दोस्तों। यह है लेवल फेस्ट का मैंने एक निचोड़ बताया है, बाकी वीडियो है ना अगर आप वो देखना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में सभी वीडियोस की लिंक दे दी है, वहां से जाकर आप देख लेना एक एक वीडियोस दोस्तों। अब चलिए लेवल द्वितीय, थोड़ा स्पीड से अब मैं बात करूंगा। लेवल द्वितीय के अंदर सबसे पहले मैं ले रहा हूं, वो ले रहा हूं इंग्लिश। देखिए इंग्लिश की अगर मैं कुल पोस्टों की एक बात करता हूं तो आठ हजार सात सौ बयासी है मेरे हिसाब से, हाँ बयासी पोस्ट है कुल। इनमें से सात हजार चार सौ छियासी है टीएसपी नॉन टीएसपी की और बारह सौ छियानवे है टीएसपी की, यही पोस्ट है ना दोस्तों। अब देखिए जनरल की जो यहां पे मेरिट गई है वो गई है एक सौ पंचानवे पे, एक सौ पंचानवे पे गई है। अब देखिए 7000 नॉन टीएसपी की बात कर रहा हूं मैं, टीएसपी के अंदर लगभग यही मेरिट बढ़ने वाली है। जो टीएसपी के साथ ये वीडियो देख रहे हैं वो लगभग ये मानकर चले कि इतनी वहां पर बढ़ने वाली है, तो वो भी अपनी मेरिट है उसमें, क्योंकि वहां पर पद भी कम है तो मेरिट भी उतनी ही डाउन गई है दोस्तों, उसके अकॉर्डिंग दोस्तों। देखिए जनरल नॉन टीएसपी के अंदर एक सौ पंचानवे गया इंग्लिश के अंदर, ये मेरिट जो बढ़ेगी ना आपकी, क्योंकि यहां पे देखिए सात हजार चार सौ चौरासी पद है, यानी सात हजार चार सौ चौरासी स्टूडेंट निकलने वाले हैं, तो ये मेरिट कितनी बढ़ेगी, 4 से 5 अंक। अदर कैटेगरी है ना सभी, उनके अंदर एक एवरेज है कि ये 4 से 6 अंक, 4 से 6 अंक, और जो अदर है उनमें 5 से 6 अंक बढ़ेगी मैक्सिमम है। अगर देखिए यहां पे जनरल की 6 अंक बढ़ जाती है ना, तो अदर कैटेगरी है ना, जैसे ओबीसी की मैं बात करूं तो वहां पर 6 से आपको 7 अंक मिलेगी, लेकिन बाकी है ना वहां पर आपको लगभग यह है कि साढ़े पांच, पांच, साढ़े पांच के आसपास है जो बढ़कर रह, रुक जाएगी मेरिट। ये इंग्लिश की है। इंग्लिश के बाद अगर हम बात करते हैं लेवल 2 के अंदर तो वो आती है हिंदी।
हिंदी की अगर मैं बात करता हूं, हिंदी में कुल पद बहुत कम पद आए थे, तीन हजार एक सौ छिहत्तर ही कुल पद आए थे इस बार, जिनमें से नॉन टीएसपी के थे पच्चीस सौ सतहत्तर और टीएसपी के थे पांच सौ निन्यानवे। जनरल की जो मेरिट गई थी सर्वाधिक कितनी, दो सौ पैंतीस गई थी। ये मेरिट आपकी जाएगी दो सौ उनचालीस से दो सौ चालीस के आसपास, ऊपर नीचे नहीं होगी, हाँ, मैक्सिमम दो सौ चालीस है, इससे ऊपर नहीं जाएगी। अब देखिए नीचे आइए, यहां पे ओबीसी की मैं बात कर देता हूं। यहां पे ओबीसी की अगर मैं बात करता हूं दो सौ इकतीस गई थी, तो दो सौ इकतीस से अगर ये ऊपर बढ़ेगी मेरिट, दो सौ इकतीस से ऊपर ये मेरिट बढ़ती है तो ये जाएगी आपकी दो सौ पैंतीस, दो सौ छत्तीस, इससे ऊपर नहीं जाएगी। एससी की दो सौ उन्नीस थी, एसटी की कितनी थी, दो सौ नौ थी, तो इनके अंदर आप प्लस चार, प्लस साढ़े चार कर लो, इससे मैक्सिमम दोनों में ऊपर नहीं जाएगी। ईडब्ल्यूएस में दो सौ छब्बीस थी, दो सौ उनतीस मान लो, या दो सौ तीस हाईएस्ट है आपके। एमबीसी के अंदर दो सौ तेईस थी, दो सौ सत्ताईस हाईएस्ट है, दो सौ सत्ताईस से ऊपर एमबीसी में नहीं जाने वाली। अब चलिए थोड़ी एसएसटी की बात कर लेते हैं हम। एसएसटी पद कितने थे, चार हजार सात सौ बारह थे, नॉन टीएसपी के चार हजार पद थे और टीएसपी के सात सौ बारह पद थे। यही थे ना पद दोस्तों आपके, है अभी तो गए कहां पे। जनरल की मेरिट बहुत अधिक गई थी, कितनी गई थी, कितनी गई थी, दो सौ छह गई थी जनरल की, जबकि फीमेल की गई थी दो सौ एक। यहां पे दो सौ छह ना, ये मेरिट आपकी हद मार के जाएगी तो दो सौ नौ से दो सौ ग्यारह, दो सौ ग्यारह से ऊपर ये मेरिट आपकी कभी भी नहीं जाएगी। ये जनरल जो फीमेल वाली मेरिट है ये जाएगी आपकी दो सौ चार से दो सौ छह के बीच, यानी छह से ऊपर कभी भी ये मेरिट नहीं जाएगी। इसी प्रकार अदर कैटेगरी में हम घुसते हैं, जैसे ओबीसी की अगर हम बात करते हैं, और बाकी विस्तृत वीडियो है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, चाहे लेवल प्रथम हो, मैथ, इंग्लिश, हिंदी, एस एस टी, किसी का भी हो, सबकी वीडियोज है वो मिल जाएगी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में सभी की, वहां से जाकर एक एक आप देख सकते हैं बाद में। ओबीसी है, एससी है, एसटी है, जैसे ओबीसी दो सौ एक गई है और फीमेल की एक सौ संतानवे गई है, एससी में एक सौ बयासी गई है और फीमेल की एक सौ चौहत्तर गई है, एसटी एक सौ सत्तर दोनों की गई है, ईडब्ल्यूएस एक सौ नब्बे गई है, एमबीसी एक सौ नब्बे और फीमेल एक सौ अस्सी गई है। अब देखिए ओबीसी की दो सौ एक है यहाँ पे, समझे आप। अब ये दो सौ एक है ना, ये भी आपका यही क्राइटेरिया रहेगा। इसके अंदर आप दो सौ पांच से दो सौ छह कर लो, दो सौ पांच से दो सौ छह, मैक्सिमम छह, इससे ऊपर नहीं जाने वाली है। अब देखिए मैं एससी की बताऊं तो एक सौ बयासी है जनरल की, एक सौ बयासी, एक सौ छिया, एक सौ छियासी, एक सौ सत्तासी जाएगी। एक सौ चौहत्तर है फीमेल की एससी के अंदर, तो वो आपकी एक सौ सतहत्तर, एक सौ अठहत्तर के आसपास रहेगी। एसटी में एक सौ सत्तर है जो आपकी एक सौ तिहत्तर, एक सौ चौहत्तर रहेगी। ईडब्ल्यूएस के अंदर एक सौ उन्नब्बे है जो एक सौ तिरानवे, एक सौ चौरानवे रहेगी। एमबीसी में एक सौ नब्बे जनरल है तो एक सौ तिरानवे, चौरानवे रहेगी। और एमबीसी के अंदर जो फीमेल है उनकी एक सौ अस्सी है जो एक सौ तिरासी, एक सौ चौरासी के आसपास रहने वाली है दोस्तों। हो गई एसएसटी। अब देखिए बात करते हैं हम मैथ की। सर्वाधिक मांग जो कर रहे थे ना वो मैथ्स वाले ही थे।
मैथ्स साइंस दोनों का लिख दूं, नाराज ना हो जाए जिनके बायोलॉजी थी ट्वेल्थ के अंदर। कुल पदों की अगर हम बात करते हैं तो सात हजार चार सौ पैंतीस पद है इसके अंदर, समझे आप। नॉन टीएसपी के हैं छह हजार तीन सौ बाईस पद और टीएसपी के हैं एक हजार एक सौ तेरह पद, एक हजार एक सौ तेरह पद है दोस्तों। अब देखिए यहां पे छह हजार तीन सौ बारह यानी छह दूनी बारह हजार, बारह हजार में से छह हजार निकलेंगे, छह हजार में से लगभग पंद्रह सौ तो अपनी कैटेगरी में जाएंगे, पैंतालीस सौ अगली भर्ती की तैयारी के लिए जाने वाले हैं दोस्तों, समझे आप यहां से। अब देखिए यहां पे छह हजार पद निकलेंगे तो मानकर चलिए कि जो मेरिट बढ़ेगी जनरल की, जनरल की बढ़ेगी चार से पांच अंक। ओबीसी की अगर मैं बात करता हूं, ओबीसी की पांच से छह अंक। कारण क्या है कि जो पंद्रह सौ स्टूडेंट निकले हैं ना, उनमें से ये मान के चलो कि तीन सौ से चार सौ स्टूडेंट है ना, वो आ सकते हैं यहां पे, लगभग ये चांस है दोस्तों, समझ गए आप। अब देखिए जनरल की एक सौ नब्बे पर गई है, एक सौ नब्बे पे जनरल की अगर हम बात करते हैं एक सौ नब्बे, तो एक सौ नब्बे तो एक सौ चौरानवे, एक सौ पंचानवे यहां पे मेरिट रहने वाली है। ओबीसी की अगर हम बात करते हैं तो एक सौ तिरासी गई है, जो हम मान रहे हैं कि एक सौ उन्नबे या एक सौ नब्बे के आसपास रहेगी। इसी प्रकार एससी की बात करते हैं हम तो एससी की एक सौ उनसठ, एक सौ साठ ही मान लो आप, एससी की एक सौ साठ, एक सौ उनसठ दशमलव नौ है तो एक सौ साठ मान सकते हैं, जो आपकी जाने वाली है एक सौ चौसठ, एक सौ पैंसठ पे। अब यहाँ पे फीमेल की एससी में अलग रही है, फीमेल की जो मेरिट रही है वो एक सौ पचपन, एक सौ छप्पन मान सकते हैं आप, एक सौ पचपन दशमलव नौ है तो एक सौ छप्पन, ये जाएगी आपकी एक सौ उनसठ, एक सौ साठ के आसपास दोस्तों। अब इसी प्रकार एसटी के एक सौ सैंतालीस है, सैंतालीस दशमलव पाँच है तो एक सौ बावन, एक सौ तिरपन, एक सौ इक्यावन, एक सौ बावन, एक सौ तिरपन के आसपास रहेगी। ईडब्ल्यूएस है उसकी मेरिट एक सौ छिहत्तर है, इसके अंदर एक सौ छिहत्तर दशमलव आठ पाँच है, तो ये मान के चलिए कि एक सौ सतहत्तर है, एक सौ इक्यानवे, एक सौ बानवे के आसपास जाएगी। एमबीसी की बात करते हैं, एमबीसी के अंदर देखिए जनरल की मेरिट एक सौ अड़सठ दशमलव सात है जो आपकी एक सौ तिहत्तर चौहत्तर जाएगी, और फीमेल के एक सौ सत्तावन दशमलव सात है जो आपकी एक सौ बासठ, एक सौ तिरसठ के आसपास रहेगी दोस्तों। ये सभी की जो मेरिट थी उनका निचोड़ रख दिया है। बाकी देखिए मैं फिर बोल दूं आपको, डिस्क्रिप्शन है नीचे खोलिए, उसके अंदर जिस भी विषय से आप है वहां पर वीडियोज मिल जाएंगे, वहां से आप एक एक को विस्तृत देख सकते हैं कि किस निष्कर्ष के साथ हमने वीडियोज है वहां पर बनाए हैं और क्या मेरिट हमने बताई है। अब चलिए जो मुख्य हमारी बात है उस पर हम चलते हैं और महत्वपूर्ण जो जानकारी है वो लेते हैं दोस्तों, क्योंकि सभी साथी इसी चीज का इंतजार कर रहे हैं जो दो गुना के अंदर नहीं लगे। न्यू REET भर्ती, न्यू REET भर्ती की बात कर रहे हैं दो हज़ार तेईस। सीधी बात बता दूं मैं, देखिए अगर आप पात्रता की बात कर रहे हैं तो मैं फिर करूंगा, अगर आप मेंस की बात कर रहे हैं तो दो हज़ार तेईस को तो जाइए भूल, आप आ जाइए दो हज़ार चौबीस में। तो देखिए दो हज़ार चौबीस के अंदर आपकी क्या होगी, मेंस की एग्जाम होगी दोस्तों।
पदों की जो साथी बात करते हैं ना, देखिए पद पहले जब तक सरकार ने डिसाइड नहीं किया तो हम भी नहीं बता सकते और ना कोई। हाँ, अगर मैं ये सही बोल दूंगा तो आप मान लोगे वो गलत बात है, सच्चाई के साथ होनी चाहिए, लेकिन एक अनुमान के अकॉर्डिंग बता दूं कि 25,000 से अधिक पद आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों। तो 2024 में मेंस आएगी, एक साल का आपके पास समय, आज बोल रहा हूं तैयारी करना है। जो साथी दो गुना में इस बार नहीं हुए हैं, इस बार आपको अगर दो गुना में आना है, एक गुना में आना है और नौकरी लगनी है तो आज से ही तैयारी में लगना होगा। अब देखिए यहां पे इसकी तो हमने बात कर ली, लेकिन एक महत्वपूर्ण जानकारी है उसकी बात करते हैं, वो है हमारी न्यू REET भर्ती 2023 के अंदर पात्रता। पात्रता है ये आपकी 2023 में होगी। कब होगी? 2023 के अंदर पक्का होगी, 100% होगी। और 15 अगस्त से पहले पहले आपको इसका नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा, 15 अगस्त से पहले पहले। अब देखिए एग्जाम कब होगा? एग्जाम देखिए 15 अगस्त, 15 अगस्त से पहले ये मान के चलते हैं कि 5 अगस्त के आसपास इसका नोटिफिकेशन आने वाला है, तो 5 अगस्त से लेकर ये मान के चलिए कि 5 सितंबर और 10 सितंबर तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। सितंबर के बाद सितंबर आधा महीना, अक्टूबर का पूरा महीना और नवंबर के प्रारंभ में इसका एग्जाम करवाया जाएगा, क्योंकि रूल है रीट पात्रता हर साल सरकार को आयोजित करवानी होती है, इस वजह से यह आयोजित करवाई जाएगी, क्योंकि शिक्षा मंत्री ने साफ शब्दों में बोल भी दिया है दोस्तों। कानून बनाया जा रहा है जिसके बाद हर साल रीट का आयोजन करवाया जाएगा। अब देखिए एक तो हमने यहाँ पे फाइनल कट ऑफ देख ली, नई REET भर्ती को लेकर जानकारी दे दी। अब आपको जो भी क्वेश्चन बन रहा है वो कमेंट कर देना, बाकी अगर आप संतुष्ट नहीं है तो भी हमें जानकारी देना, तो हम आपका उचित सुझाव देंगे। और यहाँ पर Instagram आईडी भी मैंने दे रखी है, जिस पे जाके आप कोई भी सुझाव मेरे से लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। आप सभी साथियों से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक सभी को धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।